ओके स्टूडेंट, आप लोगों ने इक्वेशन नंबर टू तक कंप्लीट कर लिया था। मैंने आ, सारा जितना करवाया वो सब रब कर दिया ताकि हमें आ, इस डेरिवेशन को कंप्लीट कराने के लिए बोर्ड पर इतनी इतना स्पेस मिल सके ताकि हम इस डेरिवेशन को कंप्लीट करें। लेकिन मैंने इक्वेशन नंबर वन को यहाँ इक्वेशन नंबर टू के ऊपर लिख लिया ताकि हम इन दोनों की हेल्प से इस डेरिवेशन को मजीद आगे कंटिन्यू करेंगे। तो एग्जैक्टली अब हम इसकी हेल्प ले लेते हैं। ये वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी थी जो अर्थ की सरफेस पर थी, और ये वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है जो हम किसी हाइट पर जब ऑब्जेक्ट को लेके जाते हैं उस हाइट पर acceleration due to gravity R plus H के डिस्टेंस का होल स्क्वायर आ जाता है। ठीक है, चलिए ओके, अब मजीद आगे क्या करना होगा, सिंपली आपने डिवाइड करना है, dividing equation one and equation two. ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ड्राइव कर रहे हैं। इक्वेशन वन सामने मौजूद है, इक्वेशन नंबर वन आपके पास आ, अच्छा यहाँ एग्जैक्टली हमें क्योंकि आ, जो ग्रेविटी निकाल के देनी है वो altitude एक हाइट पर निकाल के देनी है, तो इस ग्रेविटी को ऊपर होना चाहिए। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, इसमें थोड़ा सा अरेंजमेंट में आप लोग बेटा ये याद रखोगे कि equation number two divided by equation number one करना, ये बात मत भूलना, ठीक है। तो अब देखो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि पहले इक्वेशन नंबर टू आएगी, इक्वेशन नंबर टू क्या मौजूद है, जी एच, ठीक है, और ये बराबर है, जिसके भी बराबर है वो आप यहां पर अपना उतार दें, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहां पर हम सिंपली उतार देंगे उसकी। तो जी एच की वैल्यू हमारे पास क्या मौजूद है, G M E divide by R E plus H का whole square, G M E divided by R E plus H का होल स्क्वायर, राइट। अच्छा, अब आपने क्या किया, इस इक्वेशन नंबर टू को तो उतार दिया, इसे डिवाइड कर रहे हैं इक्वेशन नंबर वन से। इक्वेशन नंबर वन क्या लिखी हुई है, G divided by G M E divided by R E square, right. <clears throat> Okay, चलिए अब ये हमने सिंपली क्या किया, जी एच इक्वेशन नंबर टू को ऊपर रखा और इक्वेशन नंबर वन से डिवाइड कर दिया। अब उसके बाद आपने क्या करना है, जब डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज होता है तो जो नीचे मौजूद होता है वो घूम जाता है, यानी रेसिप्रोकल हो जाता है। वो काम हम कर लेते हैं, जी एच डिवाइडेड बाय जी, ठीक है। अच्छा, अब देखिएगा जरा, समझिएगा मैं क्या करने जा रहा हूं। सिंपली मैंने कहा G M E divided by R E plus H का जो होल स्क्वायर मौजूद है, ये जो नीचे डिवाइड मौजूद है ये वाला, इस डिवाइड को अगर मल्टीप्लाई में चेंज करोगे तो ये घूम जाएगा और ये हो जाएगा R E square divided by G M E, ठीक है। अच्छा, अब क्या है, देखें सिंपली जी एम ई से जी एम ई कैंसिल हो गया, क्या बचा, ऊपर बचेगा R E square divided by नीचे बचेगा आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर। अब हमने मैथ्स में इस बात को पढ़ा था, हमने मैथ्स में इस बात को डिस्कस किया है कि बेटा सिंपली जब हमारे पास कोई ऐसी वैल्यू होती है टू अपॉन थ्री या इसके अलावा कोई भी वैल्यू जो कि डिवाइड हो रही हो, अगर मैं इस टू को नीचे ले जाऊंगा थ्री के नीचे तो क्या होगा, थ्री के नीचे ले जाने पर, थ्री के नीचे ले जाने पर टू अपनी जगह से हट गया और यहां पर आ गया, तो एग्जैक्टली यहां क्या बचेगा, वन बचेगा।
ऐसा हम करते हैं, जब हम इसको दोबारा से डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो टू दोबारा वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये ही आ जाएगा, ठीक है। मैथ में हर वो काम किया जा सकता है जिसको करने से दोबारा चाहे तो आप सेकंड स्टेप के अंदर आ सके, दोबारा अपने उसी स्टेप के अंदर आ सके। तो यहां पर हम वही काम कर रहे हैं जो हमने वहां डिस्कस किया। ये आर ई स्क्वायर को मैं क्या कर रहा हूं, ये आर ई स्क्वायर को मैं नीचे ले जाके यहां डिवाइड कराऊंगा। देखो इस तरह मैं ये बताना चाह रहा हूं कि आपके पास ये वन एज it is और आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर भी एज it is, और ये जो आर ई ऊपर था इसको आप नीचे ले गए, यहां आ गया आर ई स्क्वायर, ठीक है। और अब क्योंकि हमें पता है, क्योंकि हमें पता है कि यार यहां पर क्या था, g H upon g as it is आ गया, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया आप लोगों को, ये फाइनल रिजल्ट नहीं है, ठीक है। ये मैंने सिर्फ पूछने के लिए हाईलाइट किया इसको कि यहां तक क्लियर है, ओके। अब हम देखिए, हम इससे, इससे आगे चलते हैं, डेरिवेशन को कंप्लीट करते हैं। यहां पर क्या है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाया जा सकता है। अब ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है वो यहां मैं लिखवा देता हूं। सिंपली हमारे पास ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर का फॉर्मूला, बेसिक फॉर्मूला होता है ये मैथ का, A square plus two A B plus B square. क्यों कंपैरिजन में बेसिकली ए की जगह हमारे पास आर मौजूद है और बी की जगह हमारे पास एस मौजूद है, तो ये स्टेप इससे कंपेयर करवाया जा सकता है। अब हम क्या करेंगे, ये अगर इसके बराबर है तो इसको भी हम एक्सपेंड करके इस फॉर्म में लेकर आ जाएंगे। चलिए इसको आगे कंप्लीट करते हैं। और इक्वेशन वन और इक्वेशन टू का हम यूज कर चुके हैं तो इसकी जरूरत अभी मजीद हमें यहां पर नहीं है, ताकि, आ, ये हमारे, हमें स्पेस मिल सके और हम इस डेरिवेशन को यहीं कंप्लीट कर सकें। अब ए प्लस बी के होल स्क्वायर से कंपैरिजन करवाया और करते रहें जो जो फॉर्मूला आपसे कह रहा है। यहां तो सिंपली आपके पास g H divided by g E आ जाएगा, यानी जी आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, और जरा गौर करें यहां ये वन एज it is, अब यहां पर आपने ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दिया। अब ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या रहा है भाई, ए का स्क्वायर, ए का मतलब आर ई का स्क्वायर, तो यहां हो गया आर ई का square plus two A B, तो टू एज it is, और ए हमारे लिए आर ई है और बी जो है वो एच है, तो आर ई और बी जो है वो एच आ गया, ठीक है। इसको थोड़ा सा वाजे कर लेता हूं। उसके बाद कहा गया कि भाई जो है प्लस बी का स्क्वायर आना है, तो बी हमारे पास एच है, तो प्लस एच का स्क्वायर आ गया। क्लियर बेटा, यहां तक अगर आप लोगों को समझ में आ गया तो बस अब एक आध दो एक दो स्टेप रह गए हमारे और ये डेरिवेशन यहीं पर हमारी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। और, अ, उम्मीद है कि बेटा आप लोगों को सही से समझ में आ रही होगी। अच्छा, अब जो नीचे आर स्क्वायर मौजूद था वो आपने अलग-अलग हमने डिवाइड करके दिखा दिया। हम ऐसे अलग-अलग, क्योंकि डिवाइड हो रहा है होल से तो एग्जैक्टली अलग-अलग हम कर सकते हैं। यहां पर ये R E square R E square cancel हो गया, यहां पर एक आर ई कैंसिल हो गया और ये कंप्लीट हो गया। अच्छा, अब जो बचेगा वो उतार लेते हैं।
जी एच अपॉन जी आ गया, और यहां से जो आपके पास बच रहा है ये बच रहा है वन प्लस <coughs> टू एच। अब क्योंकि यहां आर ई स्क्वायर दो थे ना, एक कैंसिल कर दिया तो एक आर ई यहां रह जाएगा, ठीक है, और यहां आपके पास H square upon R E square as it is आ जाएगा। तो हम यहां लिख लेते हैं H upon R E square. अच्छा, अब क्योंकि गौर करें ये एच अपॉन आर ई दोबारा H square upon R E square, इसका मतलब इसके बाद अगर कोई टर्म होती तो वो क्या होती, H cube upon R cube, यानी पावर बढ़ती चली जा रही है। तो जहां पर ऐसी टर्म्स होती है तो हम higher power of, uh, H E, H E upon R E की निग्लेक्ट कर देते हैं। तो हम यहां लिख लेंगे, हाइट क्योंकि बहुत छोटी है रेडियस ऑफ the earth के मुकाबले में, तो हम, हम क्या कर रहे हैं, neglect higher power of H upon R E, ठीक है। तो एच अपॉन आर ई की हायर पावर को हम निग्लेक्ट कर रहे हैं। अब जो बचेगा वो उतार देते हैं, g H upon g as it is, और यहाँ वन आ गया, और अब हमारे पास one plus two H upon R E मौजूद है। यहां पर इसकी पावर क्योंकि वन है, नेक्स्ट स्टेप के अंदर अगर हम इसे न्यूमिनेटर में ऊपर ले आए तो इसकी पावर में क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। हंड्रेड परसेंट सही सोच रहे हैं, पावर माइनस में हो जाती है अगर डिनोमिनेटर से न्यूमिनेटर में आ जाए। और ये आपके पास जी एच अपॉन जी हो गया। अब ये ग्रेविटी यहाँ डिवाइड हो रही है, उसको वहां ले जाते हैं तो जी, और ये ग्रेविटी यहाँ डिवाइड हो रही थी, यहाँ पर आके मल्टीप्लाई हो गई इस ब्रैकेट से, two H upon R E हो गया, ठीक है। अब ये है आपके पास फाइनल रिजल्ट। ये रिजल्ट इस बात को शो कर रहा है the value of g decrease with the increase of radius, क्योंकि देखो इनवर्स रिलेशन आ गया ग्रेविटी के साथ, रेडियस जितना डिक्रीज होता रहेगा उतना ही, उतनी ही ग्रेविटी इंक्रीज होती रहेगी। रेडियस का मतलब बॉडी सरफेस से जितनी ज्यादा दूरी पर होगी ग्रेविटी कम होती जाएगी, और अगर बॉडी जितनी ज्यादा करीब होगी रेडियस कम होगा तो ग्रेविटी उतनी ज्यादा, अ, मैक्सिमम लगेगी बॉडी को अपनी तरफ खींचने के लिए। एग्जैक्टली मेरा हाथ जहां तक पहुंचेगा वो मेरी ग्रिप होगी, तो इसका मतलब अगर एक ऑब्जेक्ट दूर है तो मेरा हाथ वहां तक पहुंच ही नहीं पा रहा है, तो एग्जैक्टली मेरी फोर्स उस पर एक्ट नहीं कर पाएगी या उस पर असरअंदाज नहीं होगी। अगर वो बॉडी थोड़ी करीब होती तो मैं अपनी ग्रिप में ले लेता और उसे अपनी आसानी से अपनी तरफ खींच लेता। तो डिस्टेंस बॉडी का जितना दूर होगा ग्रेविटी उतनी कम लगा पाएगा अर्थ, ठीक है, और डिस्टेंस बॉडी का जितना कम होगा ग्रेविटी उतनी ही ज्यादा बॉडी पर लग पाएगी। तो इसका मतलब यह हुआ, अब आप यहां लिख लें, this relation shows that <coughs> Gravity increases, gravity increases as distance decreases, ठीक है, डिस्टेंस जितना कम होगा, रेडियस जितना कम होगा, अर्थ के सरफेस से बॉडी जितनी कम दूरी पर होगी ग्रेविटी उतनी ज्यादा होगी, और रेडियस जितना ज्यादा होगा ग्रेविटी उतनी कम होगी। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लें और अपने पास इस डेरिवेशन को कंप्लीट करें जहां तक कर चुके थे, उसके आगे की रिमेनिंग डेरिवेशन ये है। ओके, मुझे उम्मीद है बेटा आप लोगों को ये डेरिवेशन अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, इसको लाजमी एक नहीं बल्कि, अ, more than one time practice जरूर कीजिएगा और इसको रिवीजन में रखिएगा ताकि आप लोगों को ये डेरिवेशन अच्छे से समझ में आ सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।